नमस्कार, हल्चल में आपका स्वागत है, सबस पहले नज़र डालते हैं अपने शहर रौरासपास की हल्चल पर जलंधर के संगा चोंके निकट स्थेत परल, अस्पताल के हॉस्टल की चट पर एक नर्स का हुआ कतल एक गंभी डूप से घायल जलंदर के राममंडिल इलाके में स्थेतनी जी अस्पताल में डॉक्टरों ने पती से बिना पूछे पत्नी के किये दो अपरेशन पत्नी की हुई मौत नाभा के मुहला करतारपूर में सिलेंडर फटने से एक परिबार के तीन से दस्ते हुए घायल बड़ा हादसा होने से टला और अब हलचल विस्तार से जलंधर के थानाड विज नंबर 6 के अंतरगत आते संगा चौक के निकट स्थेत पर्ल आईज एंड मेटरनिटी होम में एक नर्स का कतल होने का मामला सामने आया है जबकि दूसरी नर्स की हालत गंभीर बनी हुई है जिस कारण अस्पताल में बने होस्टल में अफरात तफरी मच गई मिली जानकारी के मुताबिक दोनों नर्सों पर हमला होस्टल की छट पर हुआ है जिसमें गंभीर रूप से घायल हुई नर्स को नीजी अस्पताल में भरती करवाया गया है इस संबंद में जानकारी देते हुए अस्पताल में कारेरत नर्स ने बताया कि गत दिवस जियोती नामक नर्स की तबियत ठीक नहीं थी इसलिए वे काम के लिए नीचे नहीं आई गत रात्री लगभग दो बजे जब दूसरी नर्स उपर गई तो वहां के हालात देख कर उसके होश उड़ गए क्योंकि जियोती और बलजिंदर नामक दोनों नर्से खून से लखपत पड़ी हुई थी जिन पर कुछ अग्यात लोगों ने तेजधार हथ्यारों से हमला किया था इस हमले में ब्यास निवासी बलजिंदर कौर की मौत हो गई थी जबकि जियोती की हालत तक गंभीर बनी हुई है फिल्हाल घटना के कारणों का पता नहीं चल पाया है वही घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँच कई घटना स्थल पर जांच के दौरान तेज हथ्यार का एक टूटा हुआ टुकडा भी मिला है संभावना जताई जा रही है कि हत्यारे छत के रास्ते नर्सों के कमरे में फिसे फिल्हाल पुलिस हर एंगल से मामले की जांच कर रही है जलंधर से पंका शर्मा की रिपोर्ट कि अधिया कि सटा लगी है वानु मरीदा पता निला इत्ते लगान के बलजिंदर को रही है जाने के सारा स्टाब बली-बली केंदा थी किन्ने साथ का कम कर दिया थी उने टाइटा इतन साल आया है थी जो कोर्स कर कर गया ही वी इस यह स्पिट लही है कुल साज़े के का अधेकर करंडे कोशिच का अधेरा देड़ वाई दी लगे लाट नहीं लगे हैं इस मामला कि लाट दी कटना है पड़न आस के दो जोटी में उसिए बल्निंदर के और तो जोटी जलंधर के रामामंडी इलाके में पढ़ते जोहल अस्पताल में देरात भारी हंगामा हो गया हंगामे का कारण पती से बिना पूछे पतनी का ओप्रेशन करने के बाद पतनी की हुई मौत बताया जा रहा है मिली जानकारी के मुताबिक एक परवासी मजदूर की और से गत सुबे अपनी गरभवती पतनी को अस्पताल में दाखिल करवाया गया जिसके बाद पती को बताय बिना ही उसकी पतनी का ओप्रेशन कर दिया गया ऑपरेशन के दुरान उसकी पत्नी ने बच्चे को जर्म दिया था, पर अस्पताल के स्टाफ की और से उस बच्चे को परिवार से दूर रखा गया, पती ने बताया कि जब बच्चे के बारे में जाच करने लगा तो पता चला कि कुछ ही देर में डॉक्टरों की और से उसकी पत्नी का दूसरा ओप्रेशन भी कर दिया गया जिसके बाद जब वै उसे कमरे में मिलने गया तो उसकी पत्नी को बड़ी बड़ी मशीनों पर रखा गया था और बच्चे के बारे में उसे कुछ नहीं बताय जा रहा था अगले दिन डॉक्टरों ने उसे कहा कि अगर अपनी पत्नी की लाश ले जानी है तो एक लाख 28,000 रुपए जमा करवा दे जिसे लेकर महिला के पती ने जलंधर वेस्ट से विधायक शीतल अंगुराल की बात करवाई इसरान विधायक शीतल अंगुराल ने कहा कि जब उन्होंने गरीब की मदद करने के लिए डॉक्टर जौहल को फोन किया तो डॉक्टर जौहल ने बत्तमीजी से उनके साथ बात की जिसके बाद समर्थ को सहित शीतल अंगुराल अस्पताल के बाहर पहुँच गे और हार पर अगली कारवाई की जाएगी जलंधर से पंकर शर्मा की रिपोड़ के बावक है तो यह प्रवार बलों करता है दो दिन पहले इनी वाइप जोल उस्पिटल से तड़के चार बगे पेन होन दे करके तकर आनली लेके आया इन लेवर क्लास ते मिनत कर देया है आज द आज दपैर नूँ डक्टर जोल जी नो पने कमरे जे बलंदेया इननु केंदे कलग ठाई यार्पी या जमा करा दे कपनी जनानी दी लाज चक्के लें यह बंदा दपैर दर तक्के खारे ना को पैसा है करनता पाजी मेरी वाइप नो होया कि मुझा दास्ते दियो जो जो कि मेरी नाल इंस्टेट होया मैं चाके शाम डाटर जोल फोन किता मैं कर दो दी वाइप लिए कि कितना देच होई है केंदा जी पहे देन दलाच लाज जो नो का अखनी बता दर जो जवाब देता तो मैं सोच्छा जियादा नहीं हो नहीं जाल करनी मैंने द्वारा कि त्यो तो लाबा एरी जनानी इन वाज दी पहरी पता लगी कि मशीन जपाई हो यह पेटेलर जो जिथे अशे दपार तो बाद दोक्टर ने पैसे दी मांग करन जबाद इनू क्या कि अपनी जनानी भी लाज चाके लाज ज़ाए है एक लेड़ी है एक लेड़ी दी देठो इसी करें होस्पिटर करें होस्पिटर करें चल रहे हैं किसी लाज लिया इसी सर वह बच्चे दिल्विरी से इस करके हैं देखो जो भी बियान लखा रहे हैं गया जिद्धा में लखांगे होदे कॉड़िंग लिए सिकार भी करें आए दिन विवादों में रहने वाले जोहल अस्पताल का विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है दरसल बीती रात एक महिला की मौत के बाद उठे विवाद के तहत डॉक्टर बीएस जोहल पर जहां ऐसी एक्ट के तहत पर चदर्च किया गया जिसके बाद इंडियर मेडि करने की मांग की वहीं चेताम नहीं दी कि यदि ऐसा ना हुआ तो सभी अस्पतालों में काम का जठप कर दिया जाएगा जालंधर से पंकर शर्मा की रिपोर्ट साथ, डॉक्टर जॉल यह एक एक एस लाटाजी एक केस लाटाजी असी आट्डा जेदे भी डॉक्षणादर कोई अपनी गल्पी है नहीं अट एक पेशन जाया सी इन ग्यूको यह और वोड़्स बैट बाद की टीए न सब कुछ करके बचानी पाए वोडे बाद जड़ा है गए लेकाल को है कि inclusively अपर लाएक्पी तब साथ आ जा पाया गया है जड़ाशाब भी अगर के लिए तो अगाल साथ तो चाहिए जा है जिदा कैया रहे है कि शे विजे तो लाक देखा एक है पंजाब में घरेलू गया सिलिंडर फटने के कारण बड़े हादसे घटित हो रहे हैं इसी के तहत नभा के करतारपूर मोहले में उस समय एक बड़ा हादसा घटित हो गया जब एक घर में सिलिंडर फटने के कारण परिवार के तीन सदस्य घायल हो गये जिन में एक साथ वर्षिय अपाहिज बच्चा भी बुरी तरह से जख्मी हो गया जिसे पट्याला केरा जिंदरा अस्पताल में रैफर किया गया है इस रान घर का सारा सामान जल कर राख हो गया गनिमत ये रही कि जिस जगह पर ये ब्लास्ट हुआ वहां और चार सिलेंडर पड़े थे जिस कारण बड़ा हादिसा घटित हो सकता था वही घटना की सूचना मिलते ही फायर ब्रिगेड की गाडियों ने मौके पर पहुँच कर आग पर काबू पाया ना भसे हल चल के लिए राखुल खुराना की रिपोर्ट कि अप्रवड़ा पेटा उपतो लग गए है चोटा लग गए है कि अधर के सारे नियाग कई जाए है काफी नुकसान हो गया अंदर बोत होगे सिव गदर सारा बोट बहुतार बैट पुर्सान होगे निचे साटे कुछ वहीं बच्ची आतना निचे कोई जीनिबची साटे पूरा परवार अंदर सीगा ते उस तो बाद शी ने आगे परवार काफी सीगी से अंजाब विजलेंस ब्यूरो द्वारा राज्य में भ्रष्ट चा परवार के विरुद्ध शुरू की गई मोहिम के तहत मोटर वैकल इंस्पेक्टर जलंधर नरेश कलेर सहित दो निजी एजेंट रामपल उर्फ राधे और मोहनलाल को काबू कर उनके पास से वाहनों के लिए फिटनेस सेटिफिकेट जारी करने के संदिंग दस्तावेजों के इलावा रिश्वत के 12,50,000 रुपे भी बरामत किये गए हैं इस संबंद में जानकरी देते हुए SSP विजलेंस ब्यूरो जलंधर डियेस धिलो ने बताया कि MDI कार्यालिय जलंधर में काम करते हुए दो एजेंट्स को काबू किया गया है विजलेंस की और से पूचताश के दौरान उनके पास से 12,50,000 रुपे की प्रिश्वत की राशी बरामत की गई है उनने बताया कि इस समबंधी विजलेंस ब्यूरो के थाना जलंधर में IPC की धारा 120B और धारा 420 और भष्टा चार रोगथाम कानून की धारा 7 और 7A के अधीन MBI नरेश कलेर और उसके कार्याले में काम कर रहे 10 प्राइवेट एजेंट्स के खिलाफ मामला दर्श किया गया है जिनमें से नरेश कलेर वद दो एजेंट्स को गिरफतार कर लिया गया है जलंधर से पंकर शर्मा की रिपोर्ट प्राइवेट जड़े है गया वो करिंदे कम कर रहे है अलांके उत्ते MBI जड़े आप खुद हाजर नी सी पर पब्लिक ना डेलिंग करनी उना दे सरकारी रिकॉर्ड देनाल सारा कुछ करना और रिकॉर्ड नो मंटेन करना यो कर रहे से जड़े तो इस बंदी पुषगेश की ते पुखदा सबूत मिले के जड़ी है और बहुत सारे जड़े है गया प्राइवेट एजेंट्स एड़े आओ आड़े ना दे आड़े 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 एस्टेड हो के कम कर रहे है मौके ते दो जड़े है गया प्राइवेट करिंदे एक दा नाम रादे है रामपाल और फरादे दूसरे दा नाम जड़े हैगा मोल डाला वो मौके ते दफ्टते हाजर्च कम कर दे मिले सी उना दी पुषगेश तो गे रवील होया के जड़ी बाकी फील्ड वच कम कर रहे जड़े है एजेंट सा ओ जड़ी मोटर वहीकल दी पासेंगा उदे चल लोकां तो जड़े है गया रिश्वत दुरूबिच पैसे कठे करके एंबीए इस स्टाफ नू ते एंबीए नू जड़े है गया हो हरे एक पर केस दिन देया बहबल कलांग गोली कांड और कोट कपूरा में हुए कांड के बाद अब शिरोमनी अकाली दल के प्रधान सुखबीर सिंग बादल की मुश्किले बढ़ती हुई नजर आ रही है तो वहीं इस मामले में काम करने वाले कुवर विजे प्रताप सिंग जो की अब अमरिस सर से विधायक हैं जब उनकी तरफ से बादल परिवार के खिलाफ कोई F.I.R. दर्जन नहीं की गई तो कॉंग्रेस पार्टी के समय के दौरान उनकी और से इस्तीफा दिया गया था जिसके बाद अब S.I.T. की और से सुखबीर बादल को पूचताच के लिए बुलाया गया है जिस पर बोलते हुए कुवर विज़े प्रताप सिंग ने कहा कि सुखबीर सिंग बादल ही नहीं बलकि पूरे परिवार के खिलाफ मामला दर्ज होना चाहिए और उन्हें सलाखों के पीछे भेज देना चाहिए अमरी सर से हल चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट पूरी जनकारी रख दा हाँ फेर भी गुरु गबिंद सिंग जी दी अदालत देविच जान दे क्यों लोड़ पई तुसी सोचो आप सोचना देखो कोई अपसर गिरफतार करन दी तवज्जो रख सकदा है सच खंडश्री दरबार साहे परिसर से छे वर्ष की अगवा हुई बच्ची को टास्क फोर्स ने पीडित परिवार के साथ मिलकर लगभग 15 मिनट में बरामत कर लिया ये घटना गद दिवस की है मिली जानकारी के मताबिक गाओं महिमा पंडोरी निवासी बलविंदर सिंग की पतनी बलराजकौर ने कोतवली थाना की पुलिस को दी शिकायत में बताया कि वे अपनी 6 वर्ष की बेटी ममता के साथ श्री दरबार साहे में माथा टेकने गई थ इसरान दोनों को ठकावट महसूस होने लगी और वे श्री दरबार साहे परिसर में दिवार के साथ बैठ गई इसी बीच उसे नींद आ गई कुछ देर बाद जब उसकी नींद खुली तो उसकी बेटी उसके पास नहीं थी जिसके बाद उसने बच्ची को तलाशने का प्र अफ्तार कर लिया गया जिसके पास से बच्ची को बराबत किया गया है फिलहाल पुलिस ने आरूपी की खिलाफ मामला दर्च कर आगे की पूछता शुरू कर दी है अमरी सर से हल चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट लिए बच्चा का आख अच्चे लिए बच्चा विए बच्चा टेज गजिए तरी नूं सेरे टने को इदे करी टोकर रही इसे ने परवसी में दूरने प्रवंद्र के में लाजने वो सारे ही अप अब अग्टिवेट हो गया को जगा यह उन्हाने पगड़के टे मेरे वाल लेकिता ने लड़के नूं ते जिदा ना इर्फान है का सी उमर कोई पचीच ते ती साल गया है पचीच साले की बाकी उन्हान रमाड़ लागे जो का प्रवी हम लोचले अंधिये गवी से आजिनों करता जाएगा नाभा के पांडू सर मोहले के पुराना हाई कोट में गदिनों उंकार सिंग उर्फ ईलू नामक व्यक्ती का अज्याद व्यक्तियों की और से कतल कर दिया गया था जिस पर कारवाई करते हुए पुलिस ने इस अंधे कतल की गुथी को सुलचाते हुए 48 घंटों के अंदर आरोपी को काबू करने में सफलता हासल की है संबंध में इंशानकारी देते हुए ऐसे चो हैरी बोपाराय ने बताया कि उंकार सिंग उर्फ ईलू और शिवम कुमार दोनों आपस में दोस्त थे उस रात को इन दोनों की शराप पीनी के बाद आपस में लड़ाई हो गई और शिवम कुमार ने कुल हाडी से उंकार सिंग की गरतन पर बार करके उसे मौत के घाट उतार दिया जिसका पता उन्हें CCTV फुटेज के द्वारा चला है फिलहाल पुलिस ने आरोपी के खिलाब भारा 302 के तहत मामला दर्ज कर माननी अदालत ने पेश कर एक दिन का पुलिस रिमांड हासल किया है ताकि आरोपी से आगे की पूझताच की जा सके नाभा से हल्चल के लिए राहूल खुराना की रिपोर्ट पंजाम में शिक्षा की क्षेत्र में दिल्ली मॉडल लाने का दावा करने वाली आम आदमी पार्टी के मोख्य मंत्री भगवान तमान के शहर के प्राइमरी स्कूल का आजहम आपको हाल दिखाने जा रहे हैं जहां बच्चे खुले आसमान के नीचे पढ़ने को मजबूर है स्कूल का आलम ये है कि इमारत खंडर का रूप लेती जा रही है और स्कूल की खस्ता हालत होने के चलते स्कूल में बच्चों की संख्या भी दिन प्रति दिन कम होती जा रही है स्कूल बच्चाने के लिए प्रयास कर रही कमेटी की और से पंजाब के मोख्य मंतरी और शिक्षा मंतरी को स्कूल की हालत सुधारने की अपील की गई है स्कूल बचाव कमेटी के सदस्यों का कहना है कि शहर के बीचों बीच ये प्राइमरी स्कूल है जहां गरीबों के बच्चे पढ़ते हैं लेकिन इस स्कूल की दशा सुधारने के लिए किसी भी सरकार ने कोई कदम नहीं उठाए मही इस बारे में कई बार सरकार को लिख चुके हैं पर किसी ने कोई ध्यान नहीं दिया मही दूसरी तरफ ब्लॉक शिक्षा धिकारी गुर्दर्शन सिंग से बात की गई तो उन्होंने कहा कि उन्हें इस स्कूल के बारे में पता चला था जिसके बाद उन्होंने तुरंत सरकार को इस स्कूल की दशा सुधारने के लिए पत्र लिख दिया है संगरूर से हल चल के लिए जस्वीर मान की रिपोर्ट जिसके लिए पत्र लिए ज़ाँ बिल्कुल गबे है रबगदा बच्चा इथे पड़ सकद है संगरूर नो एही बिन्ति कर देया बिग्रीबारी शेयर दे लोकारी सुनों ए स्कूल नो बनाया जावे ते तांके बच्चे इस अपनी प्राई कर न कêu ब्लोंगों छुप gibारारोल ≤ उस्थ लिखते लिखल होते, स्कूर बलों जा भजागो कॉमेटी रहे, ठरबूल हमेटी होते हैं थाइन भणान का नो support , 3 00.00 . empowered सेंख़ाय अपने पानी विल्डिंग आप सुट्यू राहिया. देरा सच्खंड बल्ला के प्रमोख संत निरंजन दास जी को विदेश यात्रा के दोरान प्रचार ना करने की धमकी दी गई है। देरा सच्खंड बल्ला को समर्पित रवी दासिया समाज से संबंधित अलग-लग संस्थाओं के प्रतिनिधियों ने सयुक्त मांग पत्र में संत निरंजन दास की देश विदेश में अधिक से अधिक सुरक्षा यकीनी बनाने की मांग की है। वहीं SSP दिहाती स्वर्न दीप सिंग ने बताया कि विभिन संस्थाओं ने संत निरंजन दास जी माहराज की सुरक्षा बढ़ाने के लिए मांग पत्र दिया है। इजरान उनने प्रती निधियों को उचित का डवाई का आश्वासं दिया। अगे जड़ा लोकल पुलिस भी, स्टेट पुलिस भी, सेंटर भी जड़ा प्रोटोकॉल होना स्क्योटी दर्व उन्हों फॉलो कर रहे हैं। असे बार ले कंट्राल भी टेक अप करें। पंजाब दा महालता बहुत खराम चुछा, मैं समय दा कि आच रायंटी काल नहीं होनी चाहिए दी। असे बार मंग पत्तर देर्दास्टा राची कीचा से और यह मंग पत्तर जो थाटे सांत मां पोछ संत दंजादासी महाराजी नू जो फेंट आई है कि उसी बार गुरुवदास्टा पचार बंद कार देग। असे बार मंग पत्तर देर्दास्टा राची काल तो ही बहुत सब आमारे फोन आ रहे ने कि अपार गुरुवदास्टा पट्रेस्ट करेंगे पर असी सब दान दिन साच रणा लोगां डॉक्टर बाबा साब की दिनी सोच चरणा लोगां असी पहला एक मंग पत्तर असपा माहिलपूर के गाओं पढिया कला के सरकारी सीनियर स्केंडरी स्कूल की तीन नाबालिग चात्राएं संदिक दहालातों में लापता हो गई हैं लापता चात्राओं में दो नौवी कक्षा और एक आठमी कक्षा की चात्रा है लड़कियों के लापता होने से स्कूल और गाउं में खलबली मच गई है। इसरान स्कूल के प्रिंसिपल और लड़कियों के माता-पिता की और से दी गई शिकायत में बताया गया कि उनकी बेटियां रोजाना की तरहां गत सुबह घर से स्कूल के लिए गई थी लेकिन स्कूल नहीं पहुंची। स्कूल के प्रिंसिपल मंचीत सिंग ने बताया कि स्कूल की प्रार्थना सभा में हाजरी लगाने के बाद ये च्छात्राएं गेर हाजिर थी। जिसके बाद उन्होंने च्छात्राओं के घरवालों को फोन किया और फोन सुनकर लड़कियों के अभी भावक दंग रह गए। मिली जानकारी के मुताबिक ये लड़कियां अपना अधार कार्ड भी साथ ले गई हैं। फिलहाल थाना चब्यवाल की पुलिस ने अग्यात व्यक्तियों के खिलाफ मामला दर्श कर लड़कियों की तलाश शुरू कर दी है। होश्यारपूर से हल चल के लिए अंकुष ग पर बाद देवेजिकि पेपल चाल थे पर एपाबच्चा ने भी साने हुं ते फिर मैं उनों पुष्या की ये पच्छा कि ये थे खिली यहा राई नहीं है फिर उन पेरेंट्स्ने पोन कीता गया था ज़त अए पोन मेरा चक्र देश से कि अधान जड़ावा कुष ही प्रिया से दूसरी से गिन से लिए लागी थी। वमर हो ओना थी। उमर हो नहीं लगभा प्रोक्समेटी थी। थिरा चौरा सामज है लगए है कि तो अनो के था पता लगगा भी उचल गई जा लगई जा अड़ी। वे प्रेट रख दिया थे बच्चा अपुड़ों तो बच्चिया थे एपस्ट लगी है उस तो बार पर कलास जाके यहीं देखिया पर बाक्या बच्चिया नहीं आई यहीं बड़े कार्जमू सुचिप शोकमारी क्यों गई करों पता कुछ नहीं स्कूल कौन से टड़ गया से किन्ने वजे साथ बच्च के चाड़ी मिन्ट पर तुरी शाट के फेरो तु स्कूल अंदर नहीं पाड़े अंदर भी बड़ी तोड़ी जी फिर अधी लागे आ गए उत्ते बंदे बहुत सिके मोटसा बच्चे साथ हो यह राज हर वाज है जो आसी बच्चे आटिए कारफोन कीता और पेरेंट्स नहीं किया ए बच्चे साथ हुए देए स्कूल गये लेकन असे यूना अंदस्या वह यह नध बच्चे साथ हो तो पॉन्चे नी फेर झान देवें जाया पच्चे जी आएं ज अम्रिस सर के थाना सिवल लाइन के अधीन आते इलाके में एक PCR करमचारी की और से एक नौजवान के साथ गलत संबंध बनाने की कोशिश की गई जिस संबंध में पीडित नौजवान की और से पुलिस को शिकायद दी गई है कि ASI पमनकुमार ने उसकी उपर दर्च हुए मामले को रद करने के लिए उसके साथ नाजायज दोर पर शारीरिक संबंध बनाने के लिए दबाब डाला जिसके संबंध में उसने पुलिस को ये शिकायद दी है फिलहाल पुलिस ने मामला दर्च कर आगे की कारवाई शुरू कर दी है अमरी सर से हल चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट मां बगला मुखी धाम नस्दीक लम्मा पिंडचोंक होश्यारपुर रोड पर स्थेत गुल मोहर सिटी में धाम के संस्थापक एवं संचालक नवजीत भार्दवाच की अध्यक्षता में सब काहिक मां बगला मुखी हवाई अग्य करवाया गया जिसमें सबसे पहले ब्रामनों ने नवग्रह, पंचोपचार, शोडशोपचार, गौरी गनेश, कुम्भ पूजन, मां बगला मुखी जी के निमत माला जापकर, मुखी यजमान, विवेक सहगल से सपरिवार पूजा अरचना उपरांत हवं यग्य में आहूतियां करने के बाद नवजीत भारदवाच ने अपने विच्चार व्यक्त करते हुए कहा कि मन, वचन और काया का सदुप्योग करना ही धर्म है, हमें ये तीन साधन इस शरीर के साथ ही प्राप्त हुए है, इसी से नर्क त्रियंच मनुश्य देवगती में जहां जाना चाहे, वह जा सकते हैं, इसके लावा प्रमात्मा पद तक प्राप्त कर सकते हैं, उन्हें कहां कि हमारा करतव्य है कि हम हमेशा मन, वचन और काया को शुब से शुबतम बनाने का प्रियास करें और मन का सदुप्योग करें, इस रान इस अफसर पर एड़ोकेट राजकुमार, रोहित मान्या सहगल, बावा खन्ना, मोहित बहल, संजे, बल्देवराज, रोहित भाटिया, राकेश प्रभाकर, गोपाल मालपानी, बावा जोशी, ओमकार सिंग, रोकी, समीर चोपडा, अश्वनी शर्मा, विकरम भसीन, विकरांथ शर्मा, संजीव शर्मा, मानव शर्मा, जिंदर कत्याल, गौरव कोहली, पुनम प्रभाकर, प्रशांत, राजन पाटनी, अजे, विनोध खन्ना, प्रिंस, राकेश, प्रवीन, अशोक शर्मा, सौरम मलहोतरा, सुनील जगी, दीपक, पंकज, इकबाल और जिस्विंदर सिंग सहत भारी संख्या में श्रधालू प्रशाद रूपी लंगर भंडारे का भी आयोजन किया गया, जल अंधर से हल चल के लिए सुरंदर बावा की रिपोर्ट। अमित गुप्ता, प्यूश जैन, मोहित जैन, डॉक्टर मुकेश कुमार सहत, संख्य भक्त जन मौजूद रहे। जल अंधर से हल चल के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट। बॉलिवड के प्रसिद्ध अदाकार राजबबर अपनी आने वाली फिल्म भूत अंकल तुसी ग्रेटो की प्रमोशन के लिए जलंधर पहुंचें। फिल्म की प्रमोशन के दुरान उनके साथ गुरप्रीत घुगी इहाना धिलो भी मौजूद रहे। इस मौके पर राजबबर ने कहा कि ये फिल्म होरर फिल्म है और इसमें कॉमेडी भी भरपूर मात्रा में है। जिसकी प्रमोशन है तुर वे जलंधर पहुंच रहे हैं। उन्हें आशा है कि दर्शकों को ये फिल्म जरूर पसंद आएगी। 26 अगस्त नूँ जनी कि आउंदे शुकर वरा फिल्म साड़ी रिलीज हो रही है। पूत अंकल तुसी ग्रेट हो और बड़ी खुशी दी ग्रेट जेड़े केसी बुकाडिया साथ ग्रेट अपने हिंदी फिल्म मेकर पहली बार पैर तरह वा कर रहे है पंजाबी सिनमेच और राजबबर साब जय परता होना नूँ तुसी पहली बार स्क्रीन दियोते कठे असरानी होना दी बड़ी कमाल दी अपेरेंस इस फिल्म दे विच तो पंजाबी सिनमा ली बहुत नमिया चीजा है इस फिल्म दे विच गयाने और बड़ी गाला के कॉमिक हॉरर कॉमिक ब्लैंड लोकाने पहली बार यह देखना है तो मेरे ख्यालना लेको नवापने इस फ ते देखके दस्यों कीडा अंकल है ती कीडा ग्रेटा थकीडा पूटा ठीका बाकी केशी वुकाड़िया साथ अपने पैर्जमाए और यह लोगी तो बहुत प्यार देना आई गए आई गए गाई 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 जह सब लोग लिजंड लोग है मैं आपको बोलता हमने सब अक् तुम्हे ने मुझे मान समान दिया मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद हाद चोड़ के दन्यवाद को बहुत शुक्री जी बुकाड़िया सभ़ आपकी ये फिल्म सक्सेस्फल हो और आप आगे भी पंजाबी फिलमें बनाते रहें बहुत ही अच्छी जोनर में आ रहा है यह फॉर्री में होरा फिल्म है in Punjabi में साथ इसाथ अच्छे जे परदा जी सभी लोगों ने हम लोगों ने इसमें महनत कि है रॉम किया और अप लोगों की नग्रों में और आप लोगों की दिल में अधर गी रॉर्य और यह करेक्टर इस बरी दिफ्रेंट अम इवार फिलम थिश इस मैं फिर्स एक्षिन फिलमों एव एक्षिन फिलम लोगों को बहुत पसंद हांगी अभी तक हम को ट्रेलर से बहुत अच्छा रिस्पॉंस मेर रहा है यह वाली पिचर बच्चों से लेके हर एज गॡुप इस पिचर को देख सकता है है सो बच्चों के करेक्टर बहुत अच्छ है सो वी इस होपिंग फॉपिंग फॉपिंग लोगों को पसंद आईगी ब्लड डोनर्स वेलफेर सोसाइटी संग्रूर की और से एक विशेश प्रेस वारता का आयोजन क्लब के अध्यक्ष जगदीश गर्ग की अध्यक्षता में किया गया उन्होंने बताए कि हरवर्ष की तरह इस वर्ष भी विशाल खूंदान केंप का आयोजन संग्रूर में किया जा रहा है इस मौकी पर उन्होंने कहा कि प्रतेक स्वास्थ व्यक्ति को छे महीने के बाद अपना रक्तदान अवश्य करना चाहिए जिससे कई प्रते से उनकी सुसाइटी का संदेश दुनिया भर में पहुंच रहा है करते हैं इस मौके पर सुसाइटी के अन्य सदसेगन भी मौजूद रहे जाल अंधर से हल चल के लिए सुदेश भगत की एपोर्ट वलाग दौनर्ज बेलफिया सुसाइटी इर्जिस्टर संदूरू जो पिछले सोला साला तो बगैर सकारी गरांटां तो जिमें मुख्त पोल्यों केंप घूंदान केंप मेडिकल केंप पोदेल होना ते समय समय ते लोड़वाद बच्चियां नों स्कूल बैग, कोटियां बूट, स्टेशनरी ते कपड़े दान दावी दानी सज्जना दे सहजोग नाव कम कर दी है, सुसेटी वल्लों लोगका दी मंग ते सत्मी बार खूंदानिया दी डिरेक्टरी मेहक दोहजार भाई रिलीज किती गई, जिस विच खूंदानिया दे नाव प्लड़ ग्रुप ता जो लोडबंद पेशेंट उन्ना दा उदा लाग लेके कम कर सगदा है, ते लोडबंद मरीज सिदा खूंदानिया नास पर करके लाग ले सगदा है, जिस दा सेरा संस्था दे डिरेक्टर जिर्दीस गर्ड अते उन्ना दी स्मुची टीम नो जादा है, इसलिए मैं स्म तेरा देमादियों रहीं बेंती करता हैं कि हर इक इंसान खूंदान जुरूर करना चाहिएँदा है। और तीज कर दिया, इस संबंधी जानकरी देते हुए प्रॉप्टी डीलर शीशन बंसल ने बताया कि पंजाब सरकार की और से प्रॉप्टी की खरीद बेच पर अनो सी की लगाई शर्तों से आम लोगों के साथ प्रॉप्टी डीलर्स को भी समस्याएं आ रही हैं। के जिला अध्यक्षुन नरेंदर शर्मा, शशी बंसल, सुरंदर बिट्टू, राजेश राजू, महेश लोटा, संजे सिंगला, ज्यान सिंग, काला राम, लाड़ी बंसल, सुनील कुमार, विनोध वर्मा, विजे कुमार और अमन शर्मा भी उपस्थित रहे। इस मुद्धे पर जब ईयो मनपरीत सिंग का पक्ष जानने की कोशिश की गई तो उन्होंने फोन उठाना मुनासिव नहीं समझा। बर्नाला से हलचल के लिए विनोध शर्मा की रिपोर्ट। पर जानने की रिपोर्ट। पर एक नजर फिर से। जलंधर के संघा चौंग के निकट स्थेत परल अस्पताल के हॉस्टल की छट पर एक नर्स का हुआ कतल एक गंभी रूप से घायल। जलंधर के राममंडल इलाके में स्थेतनी जी अस्पताल में डॉक्टरों ने पती से बिना पूछे पत्नी के किये दो अपरेशन पत्नी की हुई मौट। नाभा के मुहला करतारपूर में सिलेंडर फटने से एक परिबार के तीन से दस्ते हुए घायल बड़ा हादसा होने से टला। इसके साथ ही अब तक की गत्विधिया स्वाप्त होती हैं और तासा चानकारी के लिए देखते रहिए हल चल। और दो तक की लिए रहिए हैं और तक की लिए हैं और तक की लिए दुए जगने से लिए मुए झाल।